Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। इस वीडियो में हम लोग idioms and phrases का पार्ट फोर करेंगे। It means part one, part two and part three मैंने आपके लिए ऑलरेडी बना दिया है। तो अब बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए हम idioms and phrases का ये पार्ट फोर स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो पहला इडियम दिया हुआ है वो दिया गया है वुल गैदरिंग। वुल गैदरिंग का मतलब होता है डे ड्रीमिंग करना, ख्यालू पुलाव पकाना। अब इसका सही आंसर मैं आपको बताती हूँ। देखिए, option A to become a shepherd, shepherd बनना, ये इसका आंसर नहीं होगा। शेफर्ड का मतलब पहले तो समझिए, शेफर्ड का मतलब होता है हर्ट्समैन, मतलब a person whose job is to look after sheep. वो इंसान जो कि भेड़ों का पालन करता हो, भेड़ों भेड़ों को पालता हो, उसे बोलेंगे हम लोग शेफर्ड। ठीक है, ये इसका आंसर नहीं होगा। Option B is to shear sheep. To shear sheep मतलब कि जो शीप होती है, जो भेड़ होती है, उसकी बॉडी में से वुल को निकालना, ऊन को निकालना, इसे बोलते हैं टू शियर शीप। ये भी इसका आंसर नहीं है। Option C is to engage in idle और एमलेस डे ड्रीमिंग, यही इसका आंसर होगा। मैंने बताया आपको इसका मीनिंग वुल गैदरिंग का स्टार्टिंग में ही कि वुल गैदरिंग का मतलब हो जाता है ख्याली पुलाव पकाना, डे ड्रीमिंग करना, फैंटेसीज पालना। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option C to engage in idle और एमलेस डे ड्रीमिंग। अब इसका ओरिजिन समझिए। इसका ओरिजिन अगर हम हिस्ट्री में देखने जाएं तो लोग क्या किया करते थे, जो झाड़ियाँ होती थी, बुशेस, फेंसेस, उनमें से वुल को कलेक्ट करते थे। मतलब उन झाड़ियों में जो ऊन फंस जाती थी उस ऊन को इकट्ठा करने का काम करते थे, कलेक्ट करते थे, गैदर करते थे। अब इसको आप समझ सकते हैं कि वुल को जब कलेक्ट करते हैं तो इसमें कोई ब्रेन पावर तो लगता नहीं है, इसलिए इस काम को एकदम एमलेस काम समझा जाता था, मतलब एकदम एमलेस जॉब माना जाता था लोगों के बीच में इसको। ठीक है, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी ब्रेन पावर नहीं लग रहा है। फिर क्या हुआ आगे चल के, आगे चल के इसको एक फिगरेटिव मीनिंग मिला और एक वर्ड सामने आया वुल गैदरिंग, मतलब डे ड्रीमिंग करना। ठीक है, तो होप आपको वुल गैदरिंग का मीनिंग क्लियर है, इसका ओरिजिन भी मैंने आपको बताने की कोशिश की है। अगला इडियम देखते हैं। अगला इडियम है कंगारू कोर्ट। कंगारू कोर्ट को बोलते हैं गैर कानूनी न्यायालय। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनऑफिशियल कोर्ट। अब इसका ओरिजिन समझिए तो यहाँ पे कहानी एकदम क्लियर हो जाएगी।
यूएस फ्रंटियर में क्या होता था, मतलब यूएसए की बात करें तो वहाँ पे क्या होता था, पहले जो जजेस होते थे यूएस फ्रंटियर में, उनको कोई मतलब नहीं था कि जो विक्टिम है उसको जस्टिस मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है, मतलब जो पीड़ित इंसान है उसको न्याय मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है, इन जजेस को कोई लेना देना ही नहीं था। इनका बस एक एम होता था कि दिन भर में ज़्यादा से ज़्यादा ट्रायल्स को रैप करें, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा केसों पर अपना फैसला सुनाएं, ये इनका ओनली एम हुआ करता था। इसलिए इसको बोला जाता है कंगारू कोर्ट। और ये जजेस क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे जा, जाया करते थे, ठीक है। तो जैसे कंगारू होता है ना, कूद कूद के जाता है, होप करता है, ऐसे ही बोला जाता था कि ये जजेस भी होप करते करते एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं और अपना फैसला सुनाते हैं। लेकिन इनको जो फैसला सुना रहे हैं उसमें बिल्कुल भी इस बात पे ध्यान नहीं देना है कि विक्टिम को जस्टिस मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है, इसलिए इसको बोला जाता था कंगारू कोर्ट। होप आपको मीनिंग क्लियर होगा, ओरिजिन भी क्लियर होगा। नेक्स्ट Idioms देखिए, to white wash. To white wash का मतलब होता है दोषों से छुटकारा पाकर निर्दोष बनने की कोशिश करना, मतलब बदनामी मिटाने की कोशिश करना। अब देखिए Idioms जो है दिए गए हैं आपको, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शंस के थ्रू हम ढूंढते हैं। अब ऑप्शन ए देखिए, टू क्लीन अप प्लेस, जगह को साफ करना, नहीं। Option B is to work hard, मेहनत करना, नहीं। ऑप्शन सी देखिए, टू रिट्रीव डैमेज रेप्यूटेशन, मतलब जो छवि खराब हो गई है उस खराब छवि को मिटा के जो पिछली अच्छी छवि थी उसको प्राप्त करने की कोशिश करना, इसको बोलेंगे टू रिट्रीव डैमेज रेप्यूटेशन, ठीक है। तो इसका सही आंसर तो यही हो जाएगा option C, to retrieve damage reputation. Hope आपको क्लियर होगा। टू वाइट वॉश का मतलब होता है कि दोषों को मिटाकर निर्दोष बनने की कोशिश करना, ठीक है। अगला Idiom देखते हैं। अगला Idiom है between Scylla and Charybdis. Between Scylla and Charybdis का मतलब होता है आगे कुआँ पीछे खाई, मतलब आगे जाएं तो भी दिक्कत होगी, पीछे जाएं तो भी बुरी तरीके से फंसे ही हुए हैं, कुआँ और खाई के बीच में फंस गए, आगे भी नहीं जा सकते पीछे भी नहीं जा सकते, यही मीनिंग होता है इस Idiom का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, option D between two dangers, दो खतरों के बीच में होना, ठीक है, आगे कुआँ पीछे खाई। तो होप आपको मीनिंग क्लियर होगा। अगला Idiom देखते हैं। अगला Idiom है to be in the doldrums. To be in the doldrums का मतलब होता है संकट की स्थिति में होना, डामाडोल की स्थिति में होना। अब ये जो डोल्ड्रम्स है, डोल्ड्रम्स के दो मीनिंग निकलते हैं अलग अलग कंटेक्स्ट में। एक तो इसका ज्योग्राफिकल मीनिंग अलग ही निकलता है, जो विंड्स होती हैं उनको डोल्ड्रम्स बोलते हैं, और इंग्लिश में देखा जाए तो इसका मतलब होता है, लो स्पिरिट्स में होना, संकट में होना, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A to be in low spirits, ठीक है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा to be in the doldrums का। तो होप आपको ये वाला इडियम भी क्लियर है। फ्रेंड्स, आज हमने आपके साथ जो idioms डिस्कस किए हैं, आई होप आपको वो सारे अच्छे लगे होंगे, उनके मीनिंग भी क्लियर होंगे। अगर स्टिल आपको डाउट है तो आप एक बार वीडियो को रिपीट करके देख लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए और अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स, रिलेटिव्स जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं उनके साथ शेयर कीजिए। और अगर तक अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आगे हम फिर मिलेंगे आपके साथ एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए stay tuned with us. Wish you all the best. Thank you so much.